है यह अगो आगो आगा अगो कि हैं आगो कि हलो चैंपियंज कैसे सब लोग आइहोब सब बढ़िया हूंगे स्वस्तों गयों अपने तैहरे में लागे हूंगे तो आज हम फिर हाज़ी रहे कि बहुत interesting session के साथ आज हम discuss करेंगे हमारे current affairs और इसमें mostly मेजून तक का या कुछ questions है जुलाई के भी current affairs से लिए गये हैं अगली दो-तिन classes में हम mostly जितने भी हमारे current affairs है जो questions है last मतलब की till September वो सारे कावर करेंगे और उसके बाद में जो mix questions है उसके उपर आपको definitely एक वीडियो मिलेगा किसी साथ से हमारे जो एक नौंबर से इस्टेटेजी होगी वो कैसे होगी और किसी साथ से हम last के जो next 14 days है उनकी preparation करवाएंगे ठीके बेटा तो आज class शुरू करते हैं good morning बेटा good morning good morning इतना सब बताने के बाद में क्यों हम बहुत सारे बच्चे जो regular हमारे followers है regular हमारी class को starting से सुरू करते हैं वो समझते होंगे कि सर क्यों बार-बार इस चीज को repeat करते हैं लेकिन repeat इसलिए करना पड़ रहा है इतना सब करने के बाद में भी दिन में कम से कम बहुत सारे से call आते हैं जिसमें की applications related queries होती है तो वो सारी queries हम चाते हैं कि यहाँ पर आपके 30 minutes के अंदर हम वो query result कर दें लेकिन आप फिर भी बहुत सारे से बच्चे होते हैं उन पर फिर अफसोस होता है वहाँ पर जब बच्चा पर गूगल प्ले स्टोर पर जाके इन्रोल कर सकते हो इसकी लिंक भी हमारी हर क्लास के अंदर होती है और इसको इंस्टॉल करने के बाद में आपको माय जो आपका ओल इंडिया लाइव टेस्ट है वो फ्री ओप कोस्ट मिलता है उसकी कोई चार्ज नहीं है रेजिस्टेश कुछ भी अगर कुछ भी ऐगर आपको चैलेंज आए कुछ भी इस्यों आए तो यह हमारे हमारे अमर है जिनपर की आपको पोल olhar these नी hasn't जिस पे आप 12 से 5 बजे के बीच में मुझे call कर सकते हो यहां पर एक चीज और जिसमें बार-बार बच्छों की बहुत सारी questions आते हैं उसमें बोलते हैं कि सर जो मैं अगर आज 499 का enrollment करूंगा तो मेरा next 6 तो आपकी स्टार्टिंग डेट वह 26 जुलाई से हो रहां से आपके 6 वहां पर इस पड़ावा और डेफिनेटल आपके सारे नोट से वहां पर अविलेबल इसलिए स्टार्टिंग डेट है वह 26 जुलाई है यह है 25 जन्वरी ठीक है वेटा उसके बाद में अगर class को सुरू कर करते हैं क्लास को सुरूख करने के साथ यह माय राइजिंग इंडिया हमारा जो टेलिग्राम चैनल जिस पर S.S.C. , G.D.C. related updates मिलते हैं इसके इसके अलावा टीम आरे सर जो हमारा टेलिग्राम पास में उन्हें के साथ इसको जैसे डैली एक से एक सेप्रेट सेस्ट है तो वैसे ही फेजवाद का जो नामकरण है वो अपडेट करके और ओर यह अर्ट में आता है विटा लास्ट ये की संसर उठा की देख लिए डैफिनिटली कुछ लगी उन्हें इंडिये की क्योशन करेंगे और एक क्योशन तो अभी मैंने कुछ last मतलब की दो-तिन classes पहले ही कराया था जिसमें मैंने किलिया लिए जो भारत माला का क्योशन था उसके अंदर मतलब की किलिया लिए वो थोड़ा सा twist करके की क्योशन को दिया गया था और इसलिए मैंने बार-बार मतलब पीछले जो मारे करेंट अफेट सी classes लिए उसमें सागर माला भारत माला इसे लेटे जितने भी हमारे मतलब की क्योशन से वो सारे क्योशन से वो करवाई के यह हैं ठीक वेटा योगी जी हाँ वेटा तो यह चीज है कुछ political motivated भी बोल सकते है और कुछ अलग रिजन्स भी हो सकते है that is separate debate लेकिन यह है कि हाँ और रिप्लेस करके और डेलीकेंट के नाम से कर दिया गया है ठीक वेटा उसके बाद में नेक्स्ट जो ब्लेट पॉइंट है वो वैसे तो अभी आज कल का कोई इवेंट नहीं हुआ लेकिन मैं इस बुक को स्टडी कर रहा था इस बुक के अंदर थोड़ा सा डीप में जान रहा था उसी वज़े से मैंने सोचा कि वैसे दो-तिन मैंने पहले यह न्यूज आई टी और उस टाइम पे मने ब्लेट पॉइंट में में मैंसन किया था लेकिन आज फिर से मैंने 1962, 1962 का जो टाइम था जहां पे हमारे जो रिलेशन्स थे उसके चाइना के साथ में तिबद के साथ में 1909 से लेकि जब से मतलब की चाइना में एक सिविल वार हुआ और वहां पे जो यह है जो कम्यूनिस्ट पार्टी उन्होंने कंट्रोल कर लिया तो तब से रिलेशन लेकि उन्होंने इनिशिल हमसे बात की तो हां कि तिबद के अंदर हम सिर्फ टेंप्रेर रूप से आये हैं ये करेंगे वो करेंगे और उसके बाद में इनिशिल उन्होंने बैसिक रिक्वारिमेंट रखी हमारे जो मतलब कल्चरल कनेक्शन थे उनके साथ में वो सारी चीज़े रखी और उसके बाद में भी मतलब की वो एक जो पंसिल का शिदान गया 1955-54 के आसपास और उसमें हम जो ट्रस्ट करके तले गए लेकिन उसी टाइम पे 54-55 के आसपास ही मतलब हमारा जो लद्दाक वाला एरिया अकसाई चीन है वहां से उन्होंने जो हाईवे बिल्ड कर द गए ते और वह एक जो नहीं ब्लफ खेलाता है युकां से और जिसका हमें खामियाजा भुगतना पड़ा और उसके बाद में हमारे जो सबसे बड़ी मिस्टेक थी वह थी कि हमने जो तिबत के लिए जो नेगोसेशन से चाइनीज की साथ में उन्हें सबसे बड़ी मिस्ट तिबत और यह इंडिया और तिबत यह जो ब्रिटिस गौर्वरेंट थी हमारी उनके और तिबत की बीच में में कमों लाइन पर फाइनलाइजेशन हुआ था लेकिन चाइना ने मना कर गिया था उस टाइम पर कि जो तिबत है वो कंप्लीटली इंडिपेंडने नहीं है उस किसी देश के वह कैसे बिल्ड होते हैं और उनके बीच में जो गैप क्रियेट हो जाता है वह कैसे मतलब कि आगी जाके प्रोब्लम करता है तो यहीं चीज और इसी में इसी कड़ी में जैसंकर जी का एक वह था वीडियो भी देखा होगा उसमें वह मतलब के इंट्रुवी दे रहे तो उनमें बोल भी रहते कि जो अभी जो लद्दाक वाला जो अग्रेशन हुआ है इंकर्जन हुआ है उसके बाद में डेफिनिटली अभी जो हमारे रिलेशन से जो एक 1989 के बाद में बिल्ड होने लगे ते या वापस से हमने एक बिजनिस वापस एक मतलब हैं उनमें चाइनीज को अलाव नहीं करें और उसके अलावा भी जैसे आपकी वह है ऐसमें भी हमने बैन कर दिया कि कोई भी है चाइनीज कंपनी अगर डायरेक्ट पैसा नहीं लगा सकते उसको गवर्वेंट से पहले रेगुलेशन लेना पड़ेगा तो इसी और हमने जो पहलेक्ट की बारी है कपिल दिवानसु बेटा बार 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 बोलने से चीज़े चेंज नहीं होती है ट्राइट अंडरस्टेंड इस तरह से स्पह्म ना करें ठीड़ा उसके बाद में वह चीज़ें आपकी जो केमेस्ट्री की जो दिवानसु बार बार कंपेंड कर रहा लाता वह यही है वेटा कि उसके लिए हम इस्टिल व्यार रिवियूंग और उसमें भी थोड़ा सा टाइम लगेगा ठीक है उसके बाद में तो यह निर्पुमा राव साब की बुक लिक हुई है और काफी इंट्रेस्टिंग बुक है क्योंस भी बन सकते इससे और इस्पे पहलो जन्रेट होने का बहुत इजी वे होता है है ना तो आपको टोपिक देदेग जो देव फ्रेक्टर डे हिमाले हैं वो इनकी निर्पुमा राव साब की बुक है और इसमें यह चीज़े थोड़ी से समरी में दे दी और आपको डिबेट के लिए दे दिया या सस्बी व आरो आइपी इनेबल लडी श्यामा परसाद मुखर्जिपॉर्ट है ना थे टिकलोजी होती है जिसमें आप फॉन को वगईरा कटे उसके अंदर जो लेनलाइन सवते होते हैं उसके अंदर वियू आइपी टेकनलोजी होती है इसके ऊप इंटेनेट पर्टोकोल होता है एक मतलब की hierarchy चलती है जिसमें 7 layers होती हो और उसमें IP protocol है वो layer 3 पे काम करते हैं layer 3 पे काम करने के लाव तो थोड़ा debate में चले जाएंगे अलग मुद्दे पे चले जाएंगे आप इसको high level पे समझेए कि जो RYP है वेसे ही VIP की तरह RYP है वो radio frequency पे काम करता है और दूर कमनीकेशन भेजने के लिए यह टेक्नलोजी है वो radio और इंटरनेट प्रोटोकोल है वो यूज की गई है और यह कहां पर enable होगी है इंडिया में पहली बार श्यामापरसाद मुखरजी जो port है उस पे enable होगी हो और यह कहां पर port है यह कॉलकता में है यह कौन से लेयर पर चलती कौन से पर नहीं पर यह तो इनसे क्योंस आपके नहीं बनेए क्योंकि यह कंप्रेटली आइटी में चला जाएगा बीप official पूछते हैं इस बुक का central point क्या है इस बुक का अगर बेटा एक मिनट और लूंगा में इस पॉइंट को explain करने के लिए इस बुक का बेटा central point यही है कि 1949 से 62 के बीच में जो 13 साल का time duration था उसमें हमने Chinese को recognize किया और उसके बाद में हमारी जो मिस्टेक्स थी जो हमारी समझ थी कि किसी साफ से वहां का जो head था जैसे sea jumping है वैसे उनका जो current head था उस time का तो उन्होंने बार-बार मतलब किसी साफ से अवनाचल परदेश को avoid किया था बार-बार उनके communications में और जो सिक्किम वगिरा पे pressure build हो रहा था तवांग पे बिल्ड हो रहा था pressure और उसके अलावा भुठान वगिरा पे प्रेसर बिल्ड हो रहा था कि किसी साफ से जो Chinese है जैस लेने के बाद में हम लिमिटेड ही अपनी रखते हैं रखते हैं लेकिन जब 1959 में दलाइल आमबाजी है वह इंडिया में आ गए थे वहां से चोड़के और वह एक cultural relations थे उसके बीच में तो उस हुझे हमारे और तिब्बत की बीच में और बहुत पुराने relations अगर आप सब्सक्राइब से लगबख साड़े 3000 साल पुराना जो इतियास है वहां से अगर हमारे cultural relations इस country के साथ में तिबत के साथ में तो वहां पे वह चीज़ अगर एकदम से मतलब की completely direction चेंज होती है तो डेफिनेटली वह सेट बैक होते हैं तो इस बुक में यही चीज है कि किसी स साथ से जो 13 साल का time duration है उसमें Chinese ने सारी जो policy है वो अपने ही साथ से कैसे define की और इंडिया पे किसी साथ से pressure build वा और इंडिया ने जो mistakes की जिसमें कि आपकी जो boundary lines है अगर आप biggest point बोलो इसका theme बोलो बुक का तो सबसे बड़ा setback यही तरह इंडिया के लिए कि इंडिया ने यह accept कर लिया कि तो ठीक है boundary lines है उसको हम बाद में कर लेंगे उस पर बाद में बात कर लेंगे ठीक है बेटा तो यह चीज है यह हमारा point clear हुआ उसके बाद में next point पे ब्लेट point पे चलते हैं security inc best on nano materials developed by इंडियन साइंटिस्ट इंडियन साइंटिस्ट इंडियन विक्सित की गी यह मतलब की news कल साम को publish हुई थी लेकिन अभी इसके उपर जो highlight tweet है वो ही यहां पे रहा है इसकी जो back end की मैं इसमें more ज्यादा से ज्यादा study करने के लिए इसको review कर रहा था लेकिन जो back end का URL थी वो मतलब की अभी हटा दी गई है और यह जो इंक की वो हुई है मतलब की जो नेनो पार्टिकल के basis पे इसको इंक की जो बिल्ड की है उसका मेन यह है कि जो counterfeit notes होते हैं या जो नकली notes होते हैं उनके साथ में जो original notes होंगे जिनमें यह स्याही यूज की हुई होगी उन notes के साथ में जैसे ही नकली notes यूज में तो वहां पर एक LED टाइप की light generate हो जाएंगे और वह नोट है वह identify हो जाएंगे तो उसी साथ से आम लोगों में क्योंकि जैसे 500 का note देखो आपे 100 का note देखो तो बहुत मतलब माइनर सा difference होता है और जो आम लोग होते हैं उनको उस चीज़ को पकट पाना बहुत ज्यादा तो उस scenario में यह अगर यह चीज operational हो जाती है इन यूस आजाती है तो एक बहुत बड़ा मतलब की और इसका अगर तोड़ नहीं निकल पाता है जो counterfeit notes बनाते हैं नकली notes बनाते हैं उसका अगर तोड़ नहीं निकल पाता है तो definitely एक काफी positive sign होगा क्योंकि नकली notes की उन चीज़ों की को control करने के लिए हमने जिसी साब से you can say demonetization किया था लेकिन उसके बाद में हमारे जो notes से वह 99.99% तक के हमारे जो note है वह वापका से RBI के पास ले गई थे तो वह उतनी ज्यादा successful नहीं रही थी demonetization है तो अगर यह इंक वाला यह चीज़ अगर definitely operation में आती है तो बहुत बड़ा positive है वह इंडिया के लिए होगा थी विटा उसके बाद में उसके बाद में अगर next question पर हम बात करें विच इंडियन कंपनी जोइन डी वाल्ड economic forum में initiative of racial justice in business है वेवसाइब में नसले नाइकी विस्व आर्थिक मंच से पहल में कौन सी बहुत यह कंपनी सामिल हुई है तो definitely आपने देखा हुगा कि racial comments वगिरा भले ही हम नहीं बोले लेकिन जनरली हम बोल देते हैं जैसे कोई बिहार से भाई होता है तो हम जो अपना फ्रेंड भी होता है तो हम वेसे don't take it otherwise मैं के राजिस्तानी से बोल देता हूं अगर जैसे ना कि रास्तान से कोई भी आदमी हो तो मारवारी एक जैसे उसरे नाम से बोल दे वैसे ही जो साउथ से कोई लोग है तो उनको अलग नाम से बोला जाता तो वह एक नसलिये मतलब कि कम रहें से ल कमेंट्स हो गई वह ना तो बैट इस सेरियों में जो और उसके अलावी जो बहुत सारे पिछड़ी लोग है उनको मतलब कि आगे लाने ओक्टोबर यह है वेटा 2020 क्योंकि ओक्टोबर 21 भी चल रहा है तो यह ओक्टोबर 12 ओक्टोबर 12 ओक्टोबर 2020 को आपने अगर आप अभी भी न्यूज में जाके देखोगे 12 ओक्टोबर 2020 को मुंबई की वो अगर हम जैसे इंडिया की एक आर्थिक राजदानी के रूप में जानते हैं जिस सीटी को वह अगर कम्प्लीट लिए सोचों की पावर आउटेज हो जाए कंप्लीट ब्लेक आउट हो जाए तो कैसा फील होगा और यह एक मतलब की इनिशियल वह है एक मैसेज एक वोनिंग है कि आने वाली तायम में यूद वगरा होंगे वह सबसे पहले स्टार्ट होंगे साइबरयव से होंगे जैसे आपके सेटलाइट सर्गिन oranges करना आ उनों को परिलाइज कर देना जिसी कि आप कुछ कर नहीं पाओ और वह यह एक नमउना है जो यहाँ पे जो यह आपका स्यड सोफ्ट्वेर थे वो सारे से डेमेज हुए कि वहां पे कंप्रीट ग्रीड है वो सारे बैट गए थे और उस वज़े से कंप्रीट जो मुंबई थी वो ब्लेक आउट हो गए थी और जितने भी जैसे मेट्रो वगिरा जो इलेक्रिस्टी चल रही है और चल दिये वो सारी में बात करूं एक मिनट इसको थोड़ा सा एक्स्टा लेकर जाने की कोशिश करूं तो उन्होंने अपनी जो साइबर सेकुर्टी उसको बहुत ज्यादा एडवांस करका उसमें इतना एडवांस करका है कि वहां पे आपकी जैसे नॉर्मल हम गूगल चलाते हैं फेस्बुक यह प्लेटफॉम है है तो वहां पर रहते हैं घ्रय जाने उनलों के नौन nom 뭐 ठाटरत करके हैं और ओराफिध से उसलों के निकलता है ुसका एक और फसे बहुत जादा एस्टीर्टे sırों होती होते हैं जो भी companies है वो चाइना में business deal करती है उनको बहुत ज़्यादा problems होती है तो उन्होंने अपनी cyber security काफी advance कर रहे हैं लेकिन हमने है क्योंकि हर देश में अब आप सोच रहेंगे सर इंटरनेट है उसको कैसे control किया जा सकता तो इंटरनेट को इसे control किया जा सकता है कि जिसे हमारा मुंबई हो गया यहां पर चन्न ही हो गया कोलकता हो गया जहां जहां से हमारे मालों की इंटरनेट की जो लिंक से वह बाहर निकलती है वहां पर अगर हम बड़ी firewalls बिठा दें और अपने सारे जो ट्रैफिक है उसको control करने लगे उसको scan करने लगे तो वही जो चाहिना कर रहा है वह वाली scenario जनरेट हो जाएगी यह बाकी जो आपके ट्रोजन है यह है यह सारे आपके वाइरस है लेकिन यह इनका डिफेंट वर्क इस्टाल है डिफेंट काम है इनका डिफेंट काइंड ओ वाइरस है यह उसके बाद में नेक्स्ट क्यूशन है नेक्स्ट क्यूशन के उपर अगर हम बात करें लिफेंट किस राजने खादे मिलाउट करने वालों को आज जीवन कारावास की सजा देने वाले कानून को मंजूर दी काफी वैसे अच्छा भी है क्योंकि किसी साबसे आप खाने के चीजों में अगर अगर मिलाउट करो तो उसमें उसमें कड़ी से कड़ी सजा होनी चाहिए कि जो डेफिनिटली यह जो काम है जैसे एंपी गर्वेंट है उन्होंने डिकले किया उन्होंने लाइफ टाइम इंप्रिजमेंट या मतलब आजीवन कारावास की सजा है वो डिकले किये कि जो भी बच्चों को इंपेक्ट करते हैं अगर कोई बच्चा है वो दूद वगिरा यूज करें तो ऐसी चीज़ें अगर मार्केट में हो तो बहुत रिस्की चीज़ें हो रिसके लिए बहुत कड़ी से कड़ी सजा होनी चाहिए आपके कई जैसे है कि खाने-पीने की आपके अना प्रिम्स पे नेक्स्ट क्यूस्ट नेहिक नाच संग्तेलिची सक्राश्य क्या है सट गडेया की संक्पर्म संटसेंस को मतलब ये चीज़ें निकल क्या है difईव्णं एनकृग्रिमेंट आऊं सबट आधूगार वामा जी उस टाइम पे थे सबसे आगे लीड करने वाले में हमारी प्राइम मिनिस्टर जी भी गए थे और वो चीज़े हुई थी वहाँ पर पेरिस एग्रिमेंट और काफी मतलब की एक पोजिटिव पहलती कि किसे साब से मैं अपनी क्लाइमेट को चेंज करें और उस टाइम से ही यह चीज़े वह आई है और तो इसमें आपका जो UN FCC है उन्होंने मतलब की यह जो NDC Synthesis Report है जिसमें कि किस देश ने कितना मतलब की है क्लाइमेट जो टारगेट से डिफाइन हुए थे की हम इतना जो इन्वाला एनरजी कि यूज करेंगे इतना मतलब कि हम कॉल का प्रोडडक्शन है वह मतलब की कवकर देंगे तो अगर दिशी रेनीवाल एनर्जी के टार्गेट्स जो इंडिया ने सेट के एते वह लगबग एक देट दो साल पहले ही अच्छीव कर लिए और इंडिया है वो उससे नेक्स लेवल पे रिन्यूबल एनर्जी है इस पेसलिए अगर हम बात करें सोलर एनर्जी पे है वो काम कर रहा है ठीव इटा उसके बाद में विचीज दा वर्स फ़स्ट कंटी टू बैन और वल्चर टॉक्सिक ड्रग्स नॉन सोफ़वार अब तक याद सभी गीद विशाक दवाव उपर परतिवर लगाने वाले दुनिया का पहला देश कौन सा है आपने देखा होगा वल्चर से डेफिन इसा आथ कुम नैंटी की आसपास में मतलबकी आसपास असपास पॉस में जिसे मानलब के मर जाता दो वहां पर हजार तो आजाता में एन्विuges करने के लिए की पॉजिटिव होता था अब यह है वह बहुत परिशानी होती है अगर इसा कोई इंसिजेंट होता है तो उस टाइम पर यह चीज़ थी क्योंकि गीद वगिरा वह बहुत ज्यादा बहुता है इतसे लेकिन अभी वह चीज़ क्योंकि अभी कोई सब्सक्राइब कर दिया है उसके बाद में ट्रिप्स के बारे में अगर बता हूं आपको तो ट्रिप्स क्या है आपका एक्रेमेंट ऊणी ट्रेड डिलेटेड असपेक्ट ओन इंटेलेक्चुल प्रौपर्टी राइट्स राइडस अब इस में च्या होता है कि जैसे यह चीज़ है कुल ए कि मैं तो यहां पर इसका जो कर्नेख्लिंक्या वह और व्गिनक्टी ए है इसके बारे मैं explain करेंगे सेकिंड वर्ड ट्रेड और्गिनाइजिशन यह वर्ड हेल्ट और्गिनाइजिशन है जो आइम आइप इंटरनेशन मॉनिटरी फंड है आइम जो बैंक है यूएंजी यह है वो यूनाइटेज नेशन की अगरी आपए नॕ्सम के अध regulations क्रें यह है इस विक्सित की विक्षीन एंडिया ने यह चीज़ विक्सित करें तो उनको मतलब कि टेक्नोलची ट्रांसपर है वो दूसरे देशों को की जानी जिती है कि जो अंडर डवलप्ट कंट्रीज है उनको वेक्सिन साव इजीली मिलें लेकिन यूएसे है उन्होंने इसको सपोर्ट नहीं कि यूएसे यह वोला कि नहीं अगर वेक्सिन है वह हम डवलप कर रहे हैं तो हम ही अपनी मानमर जी की जो प्राइस है उस पर हम सेल करेंगे हम कि कि इसी को भी अपने टेक्नलोजी है वह नहीं देंगे एकने इंडिया ने इसका ऊपनले सपोर्ट किया था ट्रिप्स का इंडिया ने बोला तकी जो भी जैसे अफ्रीकन कंट्रीज है उनमें बहुत बूरी हलत है और इनको सपोर्ट करना चाहिए और उसी जो ट्रिप्स आ प्यादा है कोवेक्स आपने नाम सुनाओगा कोवेक्स क्या है कोवेक्स और बार-बार में बहुत पार explaining भी कर चुका हूं काफी important भी है क्यों संस भी बन सकता है क्योंकि पिछले लगब डेली वेसिज पर ही यह यह उलता है तो कोवेक्स आउपको सबको पता होगा क्या है कोवेक्स है वह आपकी जो कोवेक्स है उसको एक दूसरी जो under developed countries है उनको मतलब की help provide करना और वो है सब रहा है वो कई दो रहा है तो इंडिया है इंडिया ने कयी तैए हैंक तुम भी टांसपे तो इंट्रवेंट्री से वह इ thể बद्वरी वहां पर हम बहुँ जिस्टम फर लिस्ट करीस्ट कிसंक लिए इस जोOM ब्रॉदम एट बेमेड़ बोदोakte सुछ कुछ को अंतिंग रूप दिया है और यह डेफिनेटली यह है अगर वन डिस्टिक वन फोकस प्रोडेक्ट यह सारा कुछ है वो है एग्रिकल्चर मिनिस्ट्री के अंडर में उसके बादमें Fall Army War जो एक कीड़ा होता है अपने देखा हुगा हम बोलते हैं कई बार अगर आगर जिससे किसान बेक्राइज से कोई लोग है तो जानते हुगे हम बोलते हैं की लट लग जाना है वह लथा है कि कभी कपास के क्हेति में हम बոलते हैं लट लगगई या मक्टे के खेत में हम बोलते हैं कि लट लगी तो वो कीड़ा होता है वो सारे मक्य के पत्तों को छेद कर देता है या कपास के पत्ते हैं उनको खा जाता है तो लट लगने वाला जो चीज है वो है फॉल आर्मी वोर में इन्फेस्टेशन ओन क्रॉप्स हैज बिन रिपोर्टेड रिसेंटली इन विच प्लेस तो यह रिसेंटली कौन सी जगह पर है जो मतलब की रिपोर्ट की गई थी इसका अगर मैं क्योशन कांसर दूँ तो वो है इसका वाइनाड केरला और वाइनाड है वो डेफिनेटली अब आप मुझे बताएंगे कि वाइनाड है वो इसकी वज़े से ज़्यादा नियूज में है या एक दूसरा रिज़िन है जिसकी वज़े से ज्यादा नियूज में था किस वाइनाड है वो काफी मतलब की अगर हम बात करें पिछले धाय तीन साल की दो काफी ज्यादा नियूज में रहा है वाइनाड तो कोई बच्छा explain कर सकता है कि वाइनाड है वो दूसरा किस रीजन से है वो काफी न्यूज में रहा है नीराज प्लीज फोकस on study ना कि वाइनाड कोई बताएगा बच्चा क्विक्ली में 18 सेकेंड का टाइम लोगा कि वाइनाड है वो क्यों ज्यादा मतलब कि न्यूज वगिरा में रहता है वाइनाड वाइनाड केरला आदित्ती बताओ वाइनाड के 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 वा कि मोदी जी वहीं से हैं वाइनार्ड है आपने राउल गांदी जी के बारे में जब इलेक्शन फाइट क्या था काफी ज्यादा निउस बनाइती है उर काफी मतलब नेसल वीडिया में काफी दिनों तक ये बने थी क्योंकि रावल गांधी जी ते वो उनकी जैसे पर्मनेंट जो कॉंस्टेट्वेंट से थी वो अमेठी थी वो हमेशा अमेठी से एलेक्शन लड़ते आ रहे थे अगर आप यूपी की पॉलेटिक्स का थोड़ असा सर्वे करो तो यूपी में सिर्फ 2 सीर्ट थे वो हमेशा के लिए कॉंगरेस के लिए फिक्स थी काफी दिनों से काफी सालों से एंबोटि अ मेठी और राइब्रेली नहीं से सोन्या गांधी जी लड़ते हैं और अमेठी है वहां तो रेक्षा से लड़ा था एक लाडिघसे और एक लड़ाता वाइनार्ड से क्योंकि वाइनाड है वो थोड़िसा काफी जर्बाववले एरिया है मुस्लिम भाववले एरिया फूब जनरली माना जाता है कि जो मानुरीटीस है वह कोंग्रेस सपोर्टीव होती है एसा नहीं है वैसे अभी चीजह काफी चेंज हो गई है लेकिन इसा माना जाता है तो उस सिनेरियों में क्या है कि जो अमेठी से रावल गांदीजी हार गए और वाइनाट थे वहां से यह आज की नेक्स्ट क्यूशन पर यह चीज़ आपको पता हूंची करन्ट अफेर्स में बहुत ज्यादा मतलब वाइनाड वगिरा यह चीज़े यह नेम वगिरा है वह फोलो करना चाहिए उसके बाद में एक्स्ट क्यूशन पर बात करते हैं विच स्टेट इस टू कंडेक्टिट से फर्स सर्वे ओप दी सोशल एंड एजुकेशन कंडिशन और पिपल फ्रम दी बैक्वार्ड क्लासेज किस राज्य के पिछला वग लोगों की सामाजिक और स स्टेटियों का अपना पहला सर्वेक्शन कराया तो यह है आपका वह वेटा उडिसा और उडिसा का अभी आने वाले क्यूशन में में रिजन दूंगा कि यहां पर इन्होंने इसका जो सर्वे है वो क्यों करवायता जो पिछड़ी जाती है जो ट्राइबले रियाज है उन यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डूरिंग इस बजट विट एन आउटले ओफ आरेस्टी फिप्टी हंडेड करोर लगवे पैती सो करोड का जो बजट है वो किस राज़े ने पास किया है किस राज़े ने हाली में अपने बज़ट के दोरां सार्वोमिक स्वास्त कवरेज की गोशना की है जिसमें 3500 क्रोड रुपे का प्रिवे है या खर्च है और यह है वेटा ज्यादा टाइम नहीं लेता हूं में यह है आपका वो है राजस्तान राजस्तान में चिरंजीवी चिरंजीवी योजना के नाम से एक योजना बनी है जिसमें की जो भी मतलब की BPL केट में लोग है और उसके कुछ ट्रेंशन कंडिशन है उनको आपको हेल्थ इंसुरेंस है उसके लिए लगबल साढ़ी 3000 क्रोड रुपे है वो खर्च होंगे चिरंजीवी योजना उसके बाद में नेक्स्ट क्यूशन है वो है विच कंट्री प्रेसिडाइड ओर दी वर्च्वल मीट ओप जी ट्वन्टी फैनेंस मिनिस्ट्री एंड सेंटल बैंक के गवर्णर्स किस देश ने जी ट्वन्टी वीत मंत्रियों और केंजे बैंक की भी तीस तारिक को फिर से यह जो जी ट्वन्टी की मिटिंग होने वाली है सम्मिट होने वाली है और 2020 की जो जी ट्वन्टी की सम्मिट थी उसकी अध्यक्स्ता जी ट्वन्टी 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 में हैड थे वो थे या जो अध्यक्स्ता किती वो थी साओधी अर्वि इटली, I, T, A, L, Y, और 2022 में कौन है, 2022 में कुई बच्चा आंसर दे सकता है, 2022 में कौन है, G20 की जो देखता है, 2022 में कौन करने जा रहा है, कोई बच्चा क्विक्ली आंसर दे सकता है, ठीक विटा आप मैं बताता हूं हना तो 2022 है 2022 में इंडोनेसिया है वो अध्यक्सता करने वाला है और 2023 में 2023 में है G20 G20 की जो हैड करेंगे वो है इंडिया तो यह है पहले यह था कि इंडिया हो 2022 में हैड करेंगे लेकिन हर चीज में आपको पताए कि थोड़ा सा मतलब की पॉलिक्टिकल पार्टी से तो उनका अपना भी एक मत होता है अपना भी एक परसेप्शन होता है कि किसी साब से उनको अगले इलेक्शन में जाना है 2024 में इलेक्शन है तो डेफिनेटल जो करेंट गवर्वेंट है उ बड़ की जो टॉप 20 economies है उनके हैड अगर आपके country में आते हैं कहीं पे भी तो वो एक लिटरल एक बहुत बड़ा मतलब की इवेंट बनता है एक नोट ओली नेसल मीडिया इंटरनेसल मीडिया में वो चीजे सामने आती हो और अगर इतना बड़ा इवेंट है वो इंडिया में कर दिया है क्योंकि 2024 में है इलेक्शन होने वाले हैं ठीक बड़ा उसके बाद में आर विनेकुमार है जानाउंस हीज डिटार्मेंट फॉर फ्रॉम विच स्पोर्ट्स यह क्योशन तो मुझे पक्का पता है कि 200% हर बच्चा है वो आंसर देगा क्योंकि क्रिकेट के तो तोड़े होंगे मतलब पुराने वाले जो डिस्ट में फैकने वाले थे वही तोड़े होंगे तोड़ के वीडियो तो बनाया होगा है कि निवेड़ा तो यह क्रिकेट से थे और इनकी अगर जीवनी के बारे में देखे हैं यह पूरा इनका वो है जन्म है वो 84 में वाता फ इंबावी के अगेश्ट में था न लास्ट में था वो तुक्र देखे हैं तो इन्होंने है वह डिकलेर कैया कि वह रिटार्मेंट ले रहे हैं वाट तीदा फूल फोर्म ऑफ आईसी एल इडी आइसी एली डी का पूंड रूप क्या है क्या है i c led एड एक है यह मी आपका इंके लाइट दिवामेंड यह काफी मतलब कि एक वह इंके लिदिट हैं हँके किसे आपके दूसरे हैं वो लाइक जाती है तो इसको डायेक वह औरखे आप इसको फुल फर्म को ही याद करेंगे। लाइट है वह इमिधिंग रोधिंग है लाइट है उसको फ्लो करते हैं वो चीज़ अभी यहां डिसक्स नहीं करेंगे क्विक्ली बेटा मैंने आइफोन तोड़ा है बेटा कमल आपने आइफोन तोड़ दिया हम सोच रहे आपके लिए अप्लिकेशन लिए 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 तो उस पर डवलप करें और आपने आइफोन तोड़ दिया गुट ठीव यह थो यह है आपका आइफेड और इसमें ऑपैलिफ है उसकी फुल पॉर्म है वेटा उडिसा पर्टिकुलर्ली वेल्मेबल ट्राइबल ग्रूप से एंपार्मेंट एंड लाइवलिफूड से इंप्रूमेंट प्रोग्राम यह उपलिप की फुल फॉर्म है जिसमें ओग इस्गल टू उडिसा है और आइफेड का मतलब है दा इंटरनेसल फंड फॉर एग्रिकल्टर डेवलप्मेंट और अभी पहले उपर जो ट्राइबल जो सर्वे था उसे लेटर के उसना आया था उस ताइप मैंने बोला था कि मैं नेक्स्ट उसन में इस काम से बता हुआ कि क्यों उन्होंने वो मतलब की जो सर्वे करवाया था कि वहां पे कितने है वो ट्राइबल एरियास में पिछड़े लोग है उस चीज के लिए तो यह इसी फिल के quality to 330 सेुट के लाइन से इन्फर्मेशन और सहीटियोंदलाइन से जाए चीज़ते ऑने जाते है यह फिर सेम बार बार बोढ़ है कि IRDI है ना और IRDI की जो फुल फुम है वो है इंचरेंस रेगुलेटरी एंड डेवलप्मेंट ऑफ दी इंडिया ठीव डांग के बाद में नेक्स चूसना है विच स्टेट यूटी है लवर्ड दी एज ऑफ दी एलकोल कंजंप्शन फॉंटिफाइव टुटिवन और मुझे पता है यहां पर सारे बच्चे एक ही स्टेट का नाम देंगे ना बिगर गूगल के विए अगर आप गेस करोगे तो मुझे पता है कि आप जो स्टेट का नाम दोगे वह डेफिनेटली गलत होगा उसमें एज है वो और भी कम है 21 साल नहीं है उसमें और भी कम है क्विक्ली बिटाओ क्विक्ली कौन सा स्टेट है विटा तो यह है आपका डैली जहां पर एज को है वो 25 साल से 25 साल से गठा के 21 साल कर दिया गया है यहां पर जो मेरा असेस्मेंट था वो गोवा था कि गोवा बच्ची आंसवर देंगे यहां पर ओरेडी है वो 18 की यह से फारा साल के बाद में है वहां पे अलकॉल अंजमसन मतलब कि आप डिंक ले सकते हो लिक्वाइब लेकिन बाके स्टेट में गडियू में पच्ची साल सब्सक्राने और वो कर दिया और इसका रिड्यूस करने का एक रिज़न ये भी है कि यहां पर mostly क्या होता है कि हर स्टेट में ही लिक्वाय है वह एक revenue का बहुत बड़ा पार्ट होता है क्योंकि उन पर taxes है वो बहुत ज्यादा होता है और इंडियन government या मतलब state government से वो mostly अगर हम बात करें आज की रेट में tax collection की तो mostly जो petrol diesel से और जो liquor है उनसे जितना इनका revenue generate होता हो किसी दूसरे production नहीं होता है कोई यह साथ दूसरा काम नहीं है जिसे उनको इतना ज्यादा revenue generate होता हो इतना ही liquor से या drink से और उसके अलावा आपका इस से होता हो petrol diesel चे होता हो और इसी वज़े से इनकी petrol diesel है उसको GST की settlement नहीं लाए जा रहा हुइं क्योंकि लगब काफ लग यह वी टैक्स इस है और वह लेकिन इसमें दोनों है वो जिम्मेदार है ओट इस दी काफी इंटरेस्टिंग कूशन है और देखोगे तो आप इसके बार में बहुत कुछ जानने को भी मिलेगा वाइकल जीवीडी क्या है जो हाली में चर्चा में रहा क्या है यह आपका वेटा रसियन टेलिसकोप और यह TVs में रहने का क्या रिजन था verses टेलिसकोब यह से कोई सा भी देश हो टेलिसकोफ लगा सकता रैट तो उसका gianra रिजन क्या है Ihnen यह है कि यह आपकी जो बाईकल है बाईकल यह लैक है यहां पर यह साइबरिया में यह मंगोलिया है मंगोलिया के नीचे चाहना जायडा और यह साईबेरिया में मतलब की भाक कल से मतलब करके लेख messy तो यहां पर इस लेख में का candle निफ लैक लेग है काफी गयरेश हील के अंदर यहां पे टिलेस्कोब रखा गया है और यह त्यों रखा ग Tá गाया है तेलिस्कोप रखने का यह है कि ज़ीविडिये है जेविडिये टेलिस्कॉप नाव दिया ग NOW तो जिविडिये का काम क्या है Г्विडि दिजाइन टू डिटेक्ट हाई-ग इनेरजी नूटिनोस का काम है कि औरू पर्विकिसे बनते गोर्ट ही किसे नहीं बनी कि जो यह है नूट्रिनोस है नूट्रिनोस को डिडेक्ट करने के लिए अभी तक जो मौस्टली जो नूट्रिनोस है वो यह माना जाता है कि जो पर्थवी का जो सेंटर पोइंट है पर्थवी का जो अर्थ का जो सेंटर पोइंट है वहां पर नूट्रिनोस हो सकते हैं या हम South Pole में जो dhoriva है उन पे हमानते कि neutrinose है या हमानते कि neutrinoze है वो जो पर्थवी पे आते हैं वो आते हैं कि जब supernova activities होती है supernova activities जब सूर्ये पे होती है तो वहां से जो ये high energy particles है वो वहां से travel करके पर्थवी पे आते हैं तो वह चीज़ अभी किलिए लिए वो थ्योरी किलिए नहीं उपाई कि नुटिनोंस कैसे बिल्ड होते हैं क्या है क्या नहीं है अभी जस्त यह चीज़ गेस चल रही है और उसी चीज़ को डीप में स्टेडी करने के लिए है वो है आपकी जो जीवीडी बाइकल नाम दिया गया है जो टेलिस्कोप है वह है क्योंकि बाइकल यहां पर यह लैक है जिसके अंदर यह जो जीवीडी है जो इसी सबसे डिजाइन की गई है जो कि हाई एनर्जी जो न्यूटनोस है उनको डिटेक्ट कर सके उसके लिए यह काफी ज़्यादा न्यूज में रहा था ठीक है बेटा उसके बाद में यह है इंडियन नेवी केरिड आउट पैसे एक्सरसाइज विट विच कंट्री इंडी पर्सियन गल्फ ऑप्रेशन संकल्फ ऑप्रेशन संकल्फ है 2019 से शुरू आता 2019 से शुरू हो रहा है और इसके पिछे का रीजन है कि यह ऑप्रेशन है वहांपे होता है और इसमें कौन सा कंट्री है जिसके साथ अभी रिसेंटी यह हमने एक्सरसाइज की है वो है आपका बहरीन यहां पे छोटा सा लेस है खिना तो बहरीन यहां पे देश है और यहां पर आप यहां पर इसकी क्रिटिकलिटिती देख सकते हूः tensions करवाया कि जो geopolitics है geopolitics में 2-3 जगह है वो काफी यह मान कि इंडो-pacific बोल सकते हो आप वो काफी ज़्यादा आने वाले 30-40 सालों में होट रहने वाला है वो है यहां पर आपका यह जो strategy है क्योंकि यहां पर सारा जितने गल्फ हो यहाँ यहां पर है और यहां पर ब्लोकेघ्ट nya की चांश सहसे बहुत INTERSERe감 फारे जाथ है यहां पर माल लो लूडिशी बूटी में यहां पर तो मतलब की आज éléments का वूटी सेंटर यह उसकी नुभी का देखोगी तो इतर भी इंडमान इकवार दीपस्व में के पास में भी जो चौक पॉइंट है जिसमें हम अंडमान इकवार में हमारे तीनों फोर्से काम करें तो उसी साब से मल्टिपल जो पॉइंट से इंडो पेसिफिक में वह एक सेंटल पॉइंट रहेंगे आने वाली पॉलिटिक्स का की जो वारफेर्स वगरा होंगी जो उनके लिए और यहां पर जितने भी वारफेर्स हो रहे हैं मल्टिपल कंट्री तो करें क्योंकि यहां पर चाइना है वह इस हद तक एक कॉलोनाइज्ट हो गया है चाइना की यहां पर जो पर्टिकुलर एरिया है पर्टिकुलर जो यह ग्वादर सीटी बना है इसके अंदर जो करेंसी है जो रोज लेंदेन की जो सब्जी वगिरा है या जो भी आप ग्रोसरी का सामान भी खरीद होगे वहां पर तो वहां पर भी चाइनीज करेंसी है वो चलेगी तो यहां पर यह चीज काफी सेंसिटी है उस वज़े से 2019 से इंडिया ने जो ऑपरेशन संक्तल्प लॉंज किया है और यहां पर जितने फ्रेंड का फ्रेंडली कंट्री से उनके साथ में एक्सरसाइज करता रहता है ठीव डिटेंज मेंडिधी फैनेंस संब्सक का जो फिल इसम सब्सक्क्राइब के मतलब क्या हैी enfori फॉइडेंट्स हाथ तो इम्प्लोई फ्रोइच परस्ट रॉक्डरों है उसमें जो 2021 का फिल था है कि गुवर्वेंट है उसके साथ पास में डेफिशनेट लिए कि क्राइसिस है पैसे का आज इन गुवर्वेंट के पास पैसा नहीं हो और आपने यह अगर मैंने जो पहली उसमें आपने देखा हो तो करंट अकाउंट डेफिसेट हो इंडिया का ओल्मोस्ट 9 परसेंट के असपास चल रहा है और यह नंबर हना करंट अकाउंट डेफिसेट 9 परसेंट का मतलब क्या है 9 परसेंट का मतलब यह है कि अगर आप 100 रुपे का एक्सपोर्ट कर रहे हो 100 रुपे का एक्सपोर्ट कर रह से तो उस चीज को और कम करने के लिए चाहते कि जो इंप्लोईज है गवर्वेंट इंप्लोईज वगिरा है वह अपना जो पैसा ज्यादा ज्यादा लोग जमा कराएं तो उस सिनेरियों में इसमें क्या है कि इस लिमिट को बढ़ा के धाई लाग से बढ़ा के और पांस लाग तक यूपीएफ जमा करवाएंगे तो उस पर आप पर कोई चार्ज है वो नहीं लगेगा ठीक है उसके बाद में नेक्स क्यूशन है एज पर एसाई पी आराई बाई वाट परसंटेज इंडियाज आंस इंपोर्ट हैव डिक्लाइन बिट्विन ट्वन इलेवन सोरी ब्र haircut 11-15 और 2017-20 के बिश में जो ARMS है वह reduced हुआ है इहाँ से 2011-15 परसंटेज काउंट करो 16-20 है यह प्रसंट इंसे compare करो तो कितने percent arms import है वो reduced होए क्योंकि आपने देखा होगा इंडिया पे मतलब कि बहुत गंदा मतलब टेक लाने लगता था कि इंडिया है वो second biggest arms का importer है और arms अगर आप ज़्यदा ज़्यदा इंपोर्ट करते हैं तो यह वो लगता कि आप यूद के लिए या तैयारी करे हो आप स्क्राइब करें और यहां पर जो यह है कि इंपोर्ट है 2011-15 से कंपेट करें 2016-20 को तो लगबग 33% का जो इंपोर्ट है वो रिड्यूस हो गया है और आज की रेट में जो जितने में छोट-छोट प्रोड़क्ट से वह मैडिन जो मैकिन इंडिया के तहत है वह बन रहे हैं इसके अलावा हमने जीसे 83 टेज़स है 83 टेजस है उसके उनका प्रिकवर्मेंट के ओडर दे दिये हैं उसके अलावा जैसे 118 अर्जुन अर्जुन टेंक है वो हमने ओडर किए तो यह यह तो बड़े फिगर से है हना इसके अलावा भूश्ची नेवी की जो सिप वगिरा ह है वह में किन इंडिया के तहित बंद रहे तो यह यह तो बड़े-बड़े फिकर से इनके अलाव जिसे राइफल से रिलेटेड है और चीजह है चोड़ चोड़े जो प्रोड़क्सन है वह ओडिनेंस फेक्टरी में चोड़ चोड़े हो पहले वह सारी लगबग हम अवोग कर है थे वह काफी चीजह बंद रही है और उस वज़े से परसंटेज लगबग 33% का रिडियूस हुआ है उसमें नेक्स्ट क्यूशन है वह है आपका टाइम काफी रिडियूस हो गया ठीक है लास्ट क्यूशन यह दो क्यूशन फटा पर चल लेते हैं न्यू मीडिया एंड ड को पेक करना पड़ेगा उस्टेलिया में है इस तरह का पहले फ्रांस में भी कानून बन चुका है ठीज वटा उसके बाद में नेक्स्ट चूशन है विस रेगुलेटर है प्रपोस्ट टू इंट्रोड्यूस है कॉंसेट कॉल्ड एक्सेटर इंवेस्टर किस नियामक ने मा इस ऐसे वर्ड कप वाज सेडूल तो भी हैल इन चेंगवन सिटी लोकेटर इन वीच कंट्री यह क्यूसंस भी मेरा क्रवाया हुआ है यह वेटा साउथ साउथ कोरिया यहां पे जो शुटिंग का जो शुटिंग फेडरेशन है वो इंटरनेशन स्पोर्ट शुटिंग फे वेटा इसके बाद में लास्ट क्यूसन है देशी ऑस्टेल है मधुमकी कि किस दुल्लब प्रजात्ती को हाली में ऑस्टेल है के पूरी तरप पर देखा गया था उसका है वेटा यह है फेरोलाइसिस लेक्टी फिरेस यह आज के 25 क्यूसंस रखते हैं बाकी के चार क्यूसं है वो हम नेक्स्ट उसमें एड करेंगे या आने वाल जो क्यूसन सीरीज है उसमें डिसकस करेंगे उसके अलवा यह हमारे एप्लिकेशन है आप डाउनलोड कर सकते हो इंस्टोल कर सकते हो यहां पर अर्जूनवेस को इन्रोल कर सकते हो और 499 का जो बैसिक चार्ज है वो प आउट कर सकते हो ठीके वेटा तो आज के लिए इतना ही कल फिर से मिलते हैं एक नए सेशन के साथ तब तक के लिए जै भारत